Hello friends, welcome to my channel all about jobs में। फ्रेंड्स, N M D C limited की तरफ से एक बहुत ही अच्छे रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें diploma वाले अप्लाई कर सकते हैं। Total number of vacancy ninety four है, परमानेंट जॉब है। इसमें आपको salary up to one lakh thirty thousand per month मिल जाएगी। इसमें ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा और लास्ट में वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि N M D C limited की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे जूनियर ऑफिसर्स ट्रेनी के लिए वैकेंसी निकल के आया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है जूनियर ऑफिसर ट्रेनी सिविल के लिए total number of vacancy seven है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग सिविल इंजीनियरिंग में से तीन साल का diploma करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर ऑफिसर ट्रेनी इलेक्ट्रिकल के लिए total number of vacancy fourteen है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का diploma करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ आपके पास इलेक्ट्रिकल सुपरवाइजरी सर्टिफिकेट होनी चाहिए और उसके अलावा मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर ऑफिसर ट्रेनिंग मैकेनिकल के लिए total number of vacancy thirty three है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग मैकेनिकल इंजीनियरिंग में से तीन साल का diploma करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर ऑफिसर ट्रेनी माइनिंग के लिए total number of vacancy thirty two है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग माइनिंग इंजीनियरिंग में से तीन साल का diploma करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। नेक्स्ट पोस्ट है जूनियर ऑफिसर ट्रेनी सर्वे के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी एक है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग माइनिंग या तो माइंस एंड माइन सर्वेइंग में से तीन साल का diploma करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो और उसके साथ माइन सर्वेयर पे कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट आपके पास होनी चाहिए और उसके अलावा आपका ओपन कास्ट मेटल माइंस पे मिनिमम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है।
हर एक पोस्ट के लिए maximum age limit thirty two years तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग S C S T O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों का सिलेक्शन यहीं पे हो जाता है तो सिलेक्शन होने के बाद फर्स्ट आपको ट्रेनिंग पोस्ट के लिए एंगेज किया जाएगा, जिसमें आपका वन ईयर सिक्स मंथ्स का ट्रेनिंग होगा और ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स ट्रेनिंग चलने के दौरान आपको फर्स्ट ईयर में salary thirty seven thousand per month मिल जाएगी और उसके बाद नेक्स्ट सिक्स मंथ्स पे आपको salary thirty eight thousand per month मिल जाएगी और उसके बाद आपको परमानेंट कर दिया जाएगा और परमानेंट होने के बाद आपको सैलरी थर्टी सेवन थाउजेंड से लेके one lakh thirty thousand per month मिल जाएगी और उसके साथ आपको अलाउंसेस वगैरह भी प्रोवाइड किया जाएगा। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी को हर एक कैटेगरी पे डिवाइड किया हुआ है, तो आप लोग आपके हिसाब से उसका डिटेल्स चेक कर सकते हो। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसका जो Official Website है आपको उसी वेबसाइट में जाके आपको online application form fill करके सबमिट करना होगा और इसमें online application form already start हो चुकी है seven February two thousand twenty two से और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखा गया है twenty seven February two thousand twenty two. उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग इसी फ़ोन नंबर पे कॉन्टैक्ट करके आपका डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हो। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ी के बारे में। तो फ्रेंड्स यहीं पे जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए two hundred fifty rupees application fee रखा गया है और S C S T P W D and ex serviceman candidate के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है, कम्प्लीटली फ्री है उन लोगों के लिए और एप्लीकेशन फ़ी आप लोगों को ऑनलाइन सबमिट करना होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसीड्योर में फर्स्ट होगा आपका रिटन टेस्ट, जिसमें आपका हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा और अगर आप लोग रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपको सुपरविजरी स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और इसमें आपको क्वालिफाई करना होगा। टोटल सिलेक्शन प्रोसीड्योर में हंड्रेड मार्क्स कंसिडर किया गया है और रिटन टेस्ट का एडमिट कार्ड आपको ईमेल के थ्रू पे सेंड कर दिया जाएगा। बात कर लेते हैं रिटन एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में। तो फ्रेंड्स रिटन एग्जामिनेशन आपका ऑफलाइन होगा, जो आपको ओ एम आर बेस्ड होगा और इसमें आपका क्वेश्चन पेपर hindi इंग्लिश दोनों लैंग्वेज पे रहेगी। इसमें आप लोग जो भी पर्टिकुलर डिसिप्लिन के लिए अप्लाई करोगे उसी डिसिप्लिन में से आपका हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन रहेगी, एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन रहेगी और इसमें नेगेटिव मार्किंग रखा गया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में। तो friends S C S T P W D candidate के लिए फोर्टी मार्क्स लाना होगा, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए फोर्टी फाइव मार्क्स और general and E W S candidate के लिए फिफ्टी मार्क्स लाना होगा आपको रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करने के लिए। अगर आपको रिटन टेस्ट में क्वालिफाई करोगे तो उसके बाद आपको सुपरविजरी स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें सुपरविजरी स्किल टेस्ट में आपका हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा, जिसमें जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना होगा, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए थर्टी सेवन परसेंट और S C S T P W D candidate के लिए मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क्स लाना होगा आपको सुपरविजरी स्किल टेस्ट में क्वालिफाई करने के लिए। बट आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट है वो आपका रिटन टेस्ट का जो मार्क्स है उसके बेसिस पे निकलवाया जाएगा, बट आपको सुपरविजरी स्किल टेस्ट में क्वालिफाई करना होगा।
नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस दोनों में क्वालिफाई कर जाते हो तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट होने के बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग S C, S T, P W D और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हो, अगर आप लोग रिटन टेस्ट के लिए जाते हो तो उस टाइम आपको ट्रैवलिंग अलाउंस वगैरह भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स, अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पे आना होगा। आने के बाद फर्स्ट आपको अप्लाई ऑनलाइन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी, जिसमें फर्स्ट आपको आपका नेम फिल करना होगा। उसके बाद आप लोग जो भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो वो आप लोग को यहीं से चूज करना है। उसके बाद आपको आपके पोस्ट के हिसाब से इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन शो हो जाएगी, उसको आपको यहीं से चूज करना होगा। उसके बाद अगर आप लोग पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उस केस में येस कर सकते हो, नहीं तो नो कर सकते हो। उसके बाद आपको आपका कैटेगरी चूज करना है। नेक्स्ट अगर आप लोग एक्स सर्विसमैन हो तो उसका डिटेल्स आप लोग यहीं से चूज कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप लोग डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हो तो उसका डिटेल्स भी आप लोग यहीं से चूज कर सकते हो। नेक्स्ट उसके बाद आपको आपका diploma का जो पासिंग डेट है वो आपको यहीं पे मेंशन करना होगा। नेक्स्ट उसके बाद आपको आपका date of birth, mobile number और ईमेल आईडी यहीं पे फिल करना होगा। और उसके बाद आपको कैप्चा फिल करके सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। और उसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आपको एप्लीकेंट लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको ईमेल आईडी या तो एस एम एस के थ्रू पे मिला होगा वो आपको यहीं पे फिल करना है। उसके बाद आपको आपका डेट ऑफ बर्थ यहीं पे फिल करना है। नेक्स्ट उसके बाद आपको कैप्चा फिल करके लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी और आप लोग वहां से आपका एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स। में इस Official Notification का पी डी एफ मेरे टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं की हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ है तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोग को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.